पटना में थाने में लंबित केस को लेकर पटना आईजी संजय कुमार ने आज कदम कुआ थाना का किया औचक निरिक्षण और चक थाना निरिक्षण के बाद मीडिया से बात करते हुए आईजी संजय कुमार सिंग ने बताया किस थाने में कई केस लंबे थे जिसमें आईओ के द्वारा कोता ही बढ़ती गए जिसके बाद आईजी ने कारदिवाई की है और इसी कड़ी में ऐसे कदम कुआ थाना से स्थान तरेत हुए कुल साथ पुलिस कर्मियों के वेतन रोकने का आदेश दिया गया है जबकि कदम कुआ थाना से सेवा निवरत हुए एक सेवा निवरत पुलिस कर्मी की पेंशन रोकने का आदेश दिया गया है वहीं कदम कुआ थाना को और चक निरिक्षन करने पहुँचे आई जी ने दी गश्टी को लेकर भी थाने में मुकमल व्यवस्था की बात कही है पटना से मनीश कुमार की रिपोर्ट थाना परभारियों को क्या अपने इलाके में रहे हैं कि समिक्षा और जो लंबिस केसे यहां इनकी समिक्षा कर रहे नहों का को क्याशा की है और वहारा प्रयास है कि अधिकस्दिग केसेश जो है पंडिंग चले है परहने प्लाने केसी उने दिस्पोजल रुट तो वल्यक्तिवर केसेश है या प्रादी खत्ना हैं जो पईदल गष्टी में जा रही है और रात्री गष्टी में हो रही है तो अभी हाल किलाल मीद इगा रिजिए कर दो इस यह किशा कर अमलों का सुबह जो सब्सके लिए शुम्हों से जिए हैं कि सुबहों सब्सक्राइब को शिकायत को जोड़ी है सर काफी दर आपने समय बिता है, थाने का हर एक केस का रिव्यूव किया है, क्या कुछ खानी आपाई है। ट्यम्टी बार्स रिश्टा मजबूती का